नमस्कार मैं हूँ अंजली स्वार और एक बार फिर से हाजर हूँ बस इसी दुआ के साथ की फिट रहे इंडिया आज का एपिसोड हम लेकर आ रहे हैं दललिट से और आज की एपिसोड में हम आपको खास तोर पर बताएंगे कि क्या होता है ग्लाइसेमिक इंडेक्स और कैसे कंट्रोल करता है या आपका मुटाबा इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप बना सकते हैं कुछ हेल्दी जूसी मॉक्टेल्स और साथी मसल बिल्डिंग टिप्स पेन और फैट की बातें अब हो गई है पुरानी अब डाइटिशन्स एक नए कॉंसेप्ट की बात करें हैं जिसे कहते हैं जी आई ये जी आई होता है गलाइसमिक इंडेक्स लेकिन गलाइसमिक इंडेक्स है क्या और कैसे इसे अपना कर आप हो सकते हैं पतले ये हम आपको बताएंगे भूल जाएए कैलोरीज और फैट का चकर अब गांट बान लीजिए जी आई का मंद्र जी आई यानि की ग्लाइसेमिक इंडेक्स नाम भारी भर कम है लेकिन कॉंसर्ट खलके फुलके खाने का है हमारे खाने का सबसे बड़ा हिस्सा है काबो हाइडरेट लेकिन हर कार्बो हाइडरेट एक जैसा नहीं होता हमारे शरीर में हर खाने का काबो हाइडरेट अलग तरे से असर डालता है और इसकी वज़े है इनका अलग अलग ग्लाइसेमिक इंडेक्स जब भी हम कुछ भी खाना खाते हैं वो हमारे शरीर में जाके शुगर बनाता है तो जो खाना कितना amount में शुगर बनाता है उसे हम glycemic index कहते हैं और इसके लिए हम एक reference value लेते हैं जो glucose है जिस क्योंकि उसका जो glycemic index है वो 100 है जो की other extreme है और वो बहुत खराब है तो we should look for food जिसका glycemic index जितना भी कम हो वो आपकी health के लिए उतना ही वो अच्छा रहेगा तो अगर आपको कम करना है अपना वज़न या फिर रखना चाहते हैं अपनी diabetes पर control तो अपना लीजिए ये GI concept कोई भी food इसका अगर glycemic index is above 70 is considered to be high glycemic food और हमें वो food avoid करना चाहिए medium glycemic index is somewhere between 50 to 70 and कोई भी food अगर उसका glycemic index less than 50 है that is considered to be very healthy और वो आपको ज़रूर लेना चाहिए अपनी diet में अब एक नजर आम तोर पर खाय जाने वाले food items के glycemic index पर सबसे पहले बात करते हैं नाश्टेगी breakfast में हमारा फेवरिट सीरियल कॉन्फिक्स जो आम तोर पर लोगों को वजन घटाने का अच्छा तरीका लगता है दर असल भारी भार कम है इसका glycemic index है करीब 81 वही बाजार में मिलने वाले road oats से बना porridge पचपन का glycemic index आपके breakfast bowl में सर्व करता है और अगर पकाने का आपके पास वक्त नहीं तो डिपे से निकली म्यूजली भी अच्छी है इसका glycemic index है करीब 57 ब्रेट का glycemic index होता है 70 से 75 के बीच फल तो लगबग सभी glycemic index concept के बादशा है लेकिन सेब 36 के आँखडे के साथ सब पर भारी पड़ जाता है और अब बात लंच की ब्रेट के 70 के मुकाबले रोटी का glycemic index है करीब 52 तो साफ है कि रोटी ने ब्रेट को माट दे दी सफेद उबले चावल का भी glycemic index करीब करीब 73 है वही ब्राउन राइस 68 के glycemic index के साथ हलका सावित होता है सभी सबजियों का तो लगबग बेहद लोग glycemic index होता है लेकिन आलू से बच कर रही है इसका glycemic index इसे पकाने की तरीके के मुताबिक 80 से 90 तक हो सकता है दालों का glycemic index से करीब 32 लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि राजमा जिससे अकसर लोग पर हेस करते हैं वो दालों से कम 24 है लेकिन सोयवीन ने यहां भी सबको मात दे दी 16 के glycemic index के साथ यह रानी बनी हुई है यह जरूरी नहीं कि जो हाई glycemic index वाले food है वो आप completely avoid करें वो आप जरूर ले लीजिए लेकिन एक तो ऐसे combination में लीजिए जिसे की जो आपका final load जो body में हो रहा है वो कम से कम रहे